अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जम्मू कश्मीर में ट्वेल्थ के बाद आपके पास कौन कौन से Career Options हैं, कहाँ पे आप एडमिशन ले सकते हैं, किस इंस्टीट्यूट में आप एडमिशन ले सकते हैं और किस कंडक्टिंग बॉडी के थ्रू आप एडमिशन ले सकते हैं। यानी कि ओवरऑल मैं आपको बताऊँगा कि ट्वेल्थ के बाद आप जम्मू एंड कश्मीर में कौन कौन सा कोर्स कर सकते हैं, कहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं, कहाँ पर आपको एंट्रेंस के थ्रू सीट मिलेगी, कहाँ पर आपको विदाउट एंट्रेंस के थ्रू सीट मिलेगी और कौन सी जगह पर आपको scholarship के थ्रू पूरा का पूरा पढ़ाया जाएगा। तो वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सारा का सारा मैं आपको वीडियो में डिटेल में समझाने वाला हूँ। वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप या WhatsApp group दोनों ज्वाइन कर देना। दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, क्योंकि इस चैनल पे आपको स्कॉलरशिप्स, जॉब्स और उसके साथ साथ काउंसलिंग और सारे अपडेट्स स्टूडेंट्स के लिए जो होते हैं वो टाइम टू टाइम यहाँ पे मिलते रहते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए अपने टॉपिक को यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश कर लेते हैं। तो देखिए इस वीडियो में मैं आपको सारी स्ट्रीम्स का बता रहा हूँ, arts, medical, non medical, commerce, सभी स्ट्रीम्स का आपको बता रहा हूँ। इलाबोरेट करके मैं आपको समझाऊंगा। वीडियो जितना भी लंबा होगा सारा का सारा वीडियो को जो पूरा वीडियो देख लेना, तब जाके आपको अच्छी तरह से समझ आ जाएगा। तो देखिए अभी आप ट्वेल्थ का प्रिपेयर कर रही हैं, ट्वेल्थ अगर आपने ऑलरेडी पास किया है तो अगर आपने पास नहीं किया तो ट्वेल्थ में अभी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, उसकी मार्च सेशन में आप एग्जाम दे देंगे। उसके बाद आपके पास अगर आप मेडिकल स्ट्रीम से हैं तो आपके पास यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो ऑप्शन है और सबसे बड़ा जो ऑप्शन होता है वो आपके पास होता है नीट। ठीक, अगर आप नीट क्वालिफाई करते हो उसके बाद उस एंट्रेंस के थ्रू आपको जो है वो M B B S, B D S, B A M S या बी यू एम एस जैसे कोर्सेज में जो है एडमिशन मिलेगा। इसलिए जो जो मेडिकल स्ट्रीम के स्टूडेंट होंगे वो एक बार नीट को ज़रूर ट्राई कर लेना। अगर आपको दो दो तीन तीन साल भी ड्रॉप लेना पड़े ले लेना, लेकिन नीट की प्रिपरेशन अच्छी तरह से कर लेना और नीट एंट्रेंस जो है वो उसको दे देना और कोशिश करना क्वालिफाई हो जाए। अगर आपका नीट क्वालिफाई हो जाता है तो आप एम बी बी एस यानी कि डॉक्टर बन जाएंगे, डेंटल डॉक्टर बन जाएंगे, आयुर्वेदिक डॉक्टर बन जाएंगे या यूनानी डॉक्टर बन जाएंगे। डिपेंड करेगा आपके स्कोर पे, आपका स्कोर किस तरीके का यहाँ पे इसमें रहता है। उसके बाद अगर आप नॉन मेडिकल स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं तो आपके पास जो सबसे बड़ा ऑप्शन होता है वो आपका जे डबल ई होता है। जे डबल ई के थ्रू आप बीटेक के डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस जैसे मैकेनिकल है, सिविल है, कंप्यूटर एप्लीकेशंस का है या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के, बहुत सारी इंजीनियरिंग की ब्रांचेस होती हैं जो आपको जे डबल ई के थ्रू यहाँ पे एडमिशन मिल सकता है। अब देखिए इन एंट्रेंसेस के थ्रू अगर आप सीट निकालते हैं तो आपकी फ़ी यहाँ पे काफ़ी कम रह सकती है। ठीक, इसलिए आप अगर नॉन मेडिकल स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं तो जे डबल ई का एंट्रेंस देने की कोशिश कर लेना और बीटेक में यहाँ पे आप लोग चले जाना अगर आपका बीटेक करने का शौक है। ठीक, उसके इन दोनों के फॉर्म जो है वो अभी काफ़ी जल्दी यहाँ पे निकले निकल जाएंगे, फरवरी मार्च में फॉर्म आ जाएंगे, आ जाएंगे तो मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद अब इन दो कोर्स, इन दो एंट्रेंसेस के अलावा आप लोगों के पास अगर आप मेडिकल स्ट्रीम से बिलोंग करते हो तो आपके पास जेके बोपी के थ्रू काफ़ी सारे कोर्सेज करवाए जाएंगे। Jammu and Kashmir board of professional entrance examination JK BOPE, इसके थ्रू आपको काफ़ी सारे डिग्री के कोर्सेज भी करवाए जाएंगे, काफ़ी सारे आपको डिप्लोमा के कोर्सेज भी करवाए जाएंगे।
डिग्री के कोर्सेज के लिए आपको एंट्रेंस देना पड़ेगा और डिप्लोमा के कोर्सेज के लिए आपको 12th के मार्क्स के बेस पे यहाँ पे जो है वो एडमिशन मिलेगा। इसमें मेडिकल के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं। इसमें अगर मैं डिग्री के कोर्सेज की बात करूँ तो इसमें आप बीएससी नर्सिंग कर सकते हैं, बीएससी पैरामेडिकल कर सकते हैं। पैरामेडिकल में आपकी बहुत सारी ब्रांचेज आती हैं, जैसे आपका ऑपरेशन थिएटर है, एनेस्थीसिया टेक्नीशियन है, medical lab technology, medical lab technology है, रेडियोलॉजी है, फिजियोथेरेपी है, रेडिएशन टेक्नीशियन है, बहुत सारी टेक्नीशियन की और पैरामेडिकल की ब्रांचेज हैं। और उसके साथ साथ बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्सेज आपको करवा जाएंगे। इन सभी कोर्सेज का तीन तीन साल का ड्यूरेशन होता है और बीएससी नर्सिंग का चार साल का ड्यूरेशन इसमें होता है। ठीक, इसमें आपको क्या काम करना पड़ेगा, अभी मार्च अप्रैल में फॉर्म आ जाएंगे, आपको फॉर्म भरना है। एंट्रेंस आपका होता है, जिस एंट्रेंस का syllabus same as it is जैसे नीट का सिलेबस है वही सिलेबस आपको इसमें भी होता है। आपको ये वो एंट्रेंस क्वालिफाई करना पड़ेगा। एंट्रेंस जब आप क्वालिफाई करोगे तो उसके बाद आपको different different Jammu and Kashmir के जो मेडिकल कॉलेजेस हैं, गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेस हैं, उनमें आपको एडमिशन मिल जाएगा। अगर आपको गवर्नमेंट सीट मिलती है तो उसमें आपको दस से पंद्रह हज़ार तक ईयरली फी हो जाएगी। और अगर आप प्राइवेट सीट कोई निकालते हैं, कम स्कोर आ जाता है, तो आपको उसी कोर्स के लिए आपको एटी नाइन्टी थाउजेंड से लेके एक लाख तक भी फी यहाँ पे पर ईयर लग सकती है, हॉस्टल वगैरह को छोड़ के। ठीक, इसलिए आप अगर एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आप जो है वो गवर्नमेंट सीट की ही तैयारी करना, क्योंकि उसमें फी आपको काफ़ी कम यहाँ पे रहेगी। उसके बाद अगर मैं डिप्लोमा के कोर्सेज की बात करूँ तो डिप्लोमा के कोर्सेज में भी मेडिकल के स्टूडेंट्स एलिजिबल है और उसके साथ साथ इसमें कुछ कोर्सेज में आर्ट्स वाले भी एलिजिबल हैं, जो मैं आर्ट्स वालों को अभी सेपरेटली समझाऊंगा। इसमें जीएनएम आप कर सकते हैं, एएनएम कर सकते हैं, दोनों नर्सिंग के डिप्लोमा है, उसके बाद पैरामेडिकल के डिप्लोमा है, उसके बाद टेक्नोलॉजी कोर्सेज के डिप्लोमा है और उसके साथ साथ डी फार्मेसी आप लोगों के पास है। ठीक, ये सारे के सारे आपको 12th base paramedical diploma courses में आ जाएंगे। जीएनएम एएनएम जो है ये नर्सिंग की ब्रांचेस हैं, जीएनएम तीन साल का होगा, एएनएम वगैरह जो वो दो दो साल के होंगे। और उसके बाद जो डिप्लोमा होते हैं वही जो जिस जो आपको एंट्रेंस के थ्रू ग्रेजुएशन कर लेंगे, लेकिन विदाउट एंट्रेंस आप डिप्लोमा कर सकते हैं उसी कोर्स में। इसमें आपको कोई भी एंट्रेंस वगैरह नहीं लगेगा, 12th के मार्क्स के बेस पे आप लोगों को सीट मिल जाएगी। और उसी के बेस पे सेम अगर आपको गवर्नमेंट की सीट मिलती है तो छः दस हज़ार पंद्रह हज़ार तक फी आपकी रहेगी, और अगर प्राइवेट सीट मिलती है सेवेंटी एटी थाउजेंड तक आप लोगों को यहाँ पे फी इसमें रह सकती है। उसके बाद अगर आप आर्ट्स स्ट्रीम से हैं या नेक्स्ट जो ऑप्शन आप लोगों के पास होता है वो आपके पास होता है जो, जो हमारे डिग्री कॉलेजेस है, जैसे G D C Baramulla boys, G D C Baramulla girls है, जीडीसी उड़ी है, G D C Srinagar boys, G D C women's Anantnag वगैरह, हर डिस्ट्रिक्ट में दो दो तीन तीन कॉलेजेस हैं जो आपको कश्मीर यूनिवर्सिटी के अंडर आते हैं। तो आपके पास दूसरा ऑप्शन होगा कि आप सिंपल कोई कोर्स करें, जैसे बीए कर लो, बीएससी कर लो, बीकॉम कर लो। अब आपको पता है कि ये कोर्स तो इस तरह होते नहीं, अब आपको ऑनर्स सभी कोर्सेज में होता है, कोई एक सब्जेक्ट ले लो उसमें आप ऑनर्स कर लो किसी भी कश्मीर यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड कॉलेजेस में, या आप क्लस्टर यूनिवर्सिटी के थ्रू भी जा सकते हैं, उसमें मैं आपको सेपरेटली बताऊंगा। तो नेक्स्ट आपके पास कश्मीर यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड कॉलेजेस है, जिसमें आपका एडमिशन जो है वो सीयूईटी के एंट्रेंस के बेस पे होगा, जिसका सिलेबस आपका 12th का ही होगा। मार्च में उसके फॉर्म आ जाएंगे और मई इक्कीस से लेकर तीस मई तक आपको उसका एंट्रेंस होगा। इसमें आप simple B A, B S C, B com वगैरह में एडमिशन ले सकते हैं, जो आपके नियरेस्ट डिग्री कॉलेज हैं जैसे जीडीसी बारामूला वगैरह है, इनमें आप एडमिशन ले सकते हैं। इस एंट्रेंस के थ्रू आप अपनी तीन साल चार साल की ग्रेजुएशन इनके थ्रू कर सकते हैं। फी आपको आठ से नौ हज़ार होगी, ज़्यादा फी इसमें आपको नहीं होती है। उसके बाद नेक्स्ट वाला इस इन कश्मीर यूनिवर्सिटी के अंदर मेडिकल वाले भी जा सकते हैं, नॉन मेडिकल वाले भी जा सकते हैं, आर्ट्स वाले भी जा सकते हैं और कॉमर्स वाले भी यहाँ पे इसमें जा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास है क्लस्टर यूनिवर्सिटी श्रीनगर या क्लस्टर यूनिवर्सिटी जम्मू। इसमें भी आपका सेम रहेगा, सीयूईटी का एंट्रेंस आपको देना पड़ेगा। उस एंट्रेंस के बेस पे आपको जो वो डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज में आपको एडमिशन मिलेगा। Same arts, medical, non medical, commerce सभी कैंडिडेट एलिजिबल हैं और ऑनर्स आप किसी एक सब्जेक्ट में इसके अंडर यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद आपको जो वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी कश्मीर या सेंट्रल यूनिवर्सिटी जम्मू होगा, इसमें भी अगर आपको अंडर ग्रेजुएट का कोई कोर्स करना है, इसमें भी आपको जो है एंट्रेंस लगेगा, सीयूईटी का एंट्रेंस लगेगा। उसी एंट्रेंस के थ्रू आप किसी भी एक सब्जेक्ट में ऑनर्स कर सकते हैं। उसके बाद आपकी जम्मू यूनिवर्सिटी है या क्लस्टर यूनिवर्सिटी जम्मू है, इन सभी यूनिवर्सिटीज़ में आपको सीयूईटी के बेस पे सिंपल ग्रेजुएशन आपको करने का मौका दिया जाएगा। लेकिन याद रखिए एडमिशन करने के लिए आपको सीयूईटी का एंट्रेंस देना कंपलसरी है। एंट्रेंस क्वालिफाई कर लोगे सीट मिलेगी, क्वालिफाई नहीं होगा तो सीट आप लोगों को यहाँ पे नहीं मिल सकती। जो ऑप्शन आपके पास है वो मेडिकल के स्टूडेंट्स के लिए है, वो आपके पास है स्कास्ट कश्मीर। आप स्कास्ट कश्मीर या स्कास्ट जम्मू का एंट्रेंस जो है वो दे सकते हैं। अगर आप मेडिकल स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं, ये नॉन मेडिकल वाले भी बीटेक वगैरह कर सकते हैं स्कास्ट कश्मीर के अंडर या स्कास्ट जम्मू के अंडर। इसमें आपका 12th में पीसीबी होना चाहिए और इसमें आपको जब वो एंट्रेंस देना पड़ेगा, जिस एंट्रेंस का syllabus same as it is जो नीट का सिलेबस है वही आपको स्कास्ट का भी सिलेबस होता है। इसमें आपको जब वो BVSc and animal husbandry वगैरह है या बीएससी ऑनर्स इन हॉर्टिकल्चर है, सेरीकल्चर है, एग्रीकल्चर है, फ्लोरिकल्चर है, फिशरीज वगैरह है, ये सारे के सारे ऑनर्स के कोर्सेज आपको करवाए जाएंगे। इन सभी कोर्सेज का ड्यूरेशन चार साल का होता है और बीवीएससी के साढ़े पाँच साल का ड्यूरेशन होता है। इसमें भी आपको एंट्रेंस देना पड़ेगा। एंट्रेंस अगर आपका क्वालिफाई हो जाता है तो उसके बाद आपको उसी एंट्रेंस के बेस पे सीट मिलेगी। इसमें अगर आपको जब वो जनरल सीट मिल जाती है तो चालीस से लेकर पचास हज़ार आपको ईयरली फी लगेगी। और अगर आप सेल्फ फाइनेंस यानी कि डबल पैसा देखिए सीट ले लेते हैं, इसमें लाख डेढ़ लाख आपको पर ईयर की फी यहाँ पे लग सकती है। सेम आपको स्कास्ट कश्मीर में भी रहेगा और सेम आप लोगों को जो है वो स्कास्ट जम्मू में भी यहाँ पे रहने वाला है। उसके बाद सबसे अच्छा और सबसे इंपॉर्टेंट जो करियर ऑप्शन आपके पास है वो आपके पास वो है जहां से आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सारा का सारा पढ़ाया जाएगा और वो स्कीम है पीएम ट्रिपल एस। ठीक, पीएम ट्रिपल एस जो है prime minister's special scholarship scheme है। ये जम्मू एंड कश्मीर के स्टूडेंट्स और यूटी लद्दाख के स्टूडेंट्स के लिए खास ये स्कीम रखी गई है। इस स्कीम में आपको जो वो 12th के मार्क्स के बेस पे आपको सीट मिलेगी और एडमिशन जो आपको मिलेगा वो जम्मू कश्मीर के बाहर के स्टेट्स में मिलेगा। इसमें आपको जो वो कॉलेज की फ़ी भी गवर्नमेंट से मिलेगी, हॉस्टल की फ़ी भी आपको गवर्नमेंट से मिलेगी, आपको खुद का कुछ भी नहीं लगेगा, सारा का सारा आपको गवर्नमेंट प्रोवाइड कर लेगी। इसमें हर स्ट्रीम वाले, मेडिकल वाले भी एलिजिबल हैं, नॉन मेडिकल वाले भी एलिजिबल हैं, आर्ट्स और कॉमर्स वाले भी एलिजिबल हैं। इसमें आप बीएससी नर्सिंग भी कर सकते हैं, बी फार्मेसी भी कर सकते हैं, बी टेक भी कर सकते हैं, आर्किटेक्चर भी कर सकते हैं, एग्रीकल्चर भी कर सकते हैं, बीवीएससी भी कर सकते हैं, simple B A, B S C, B com भी कर सकते हैं, ऑनर्स वगैरह भी इस, आप इन, इसमें जो वो कर सकते हैं, M B B S, B D S, B M S, B U M S, सारे कोर्सेज आप इसके थ्रू यहाँ पे कर सकते हैं, जिसमें आपका पूरा का पूरा खर्चा जो होगा वो गवर्नमेंट दे देगी। अब पी एम ट्रिपल एस क्या है, इसकी एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया क्या है, उस पर हमारी चैनल पे आपको डिटेल वीडियो देख सकते हैं, आ, आ, देखने को मिलेंगे। आप P M triple S by Sajad Speaks Google पे सर्च कर लो, यूट्यूब पे सर्च कर लो, कहीं पे भी सर्च कर लो, आपको वीडियोस वगैरह मिल जाएंगे। आप जा, जाके चेकआउट कर सकते हैं उन वीडियोज़ को और अच्छी तरह से उसमें आप डिटेल्स में उसमें जान सकते हैं। ठीक, तो ये थे आपके पास कुछ Career Options जो मैंने आपको इस वीडियो में समझाने की कोशिश की। बाकी वीडियो लंबा हो गया। अगर आपको किसी भी इनमें से किसी भी यूनिवर्सिटी के एडमिशन की प्रोसेस पे डिटेल वीडियो चाहिए आप मुझे बता सकते हैं, मैं डिटेल वीडियो उस पर डाल के आप लोगों को समझाने की कोशिश करूँ।